फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज, आप लोगों को यहाँ पर बीन लाइक स्ट्रक्चर जो guard cell होते हैं उसे ड्रॉ करना स्टार्ट करना है। मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको ड्रॉ करके दिखाने वाला हूँ, आप सिंपली मुझे फॉलो करते जाइए। देखिए कुछ इस तरह के बीन जैसे स्ट्रक्चर हमें ड्रॉ करनी है, दो एक दूसरे के सामने कनेक्टेड। तो ये देखिए ये होता है guard cell, ऐसे हमें ड्रॉ करना है। ये एक मैंने ड्रॉ कर लिया, आपको काफ़ी नंबरिंग में ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर थोड़ी दूरी पर फिर आपको कुछ इस तरह से जैसे मैं कर रहा हूँ बिल्कुल सेम मैनर में आप कीजिए। मैंने आप वीडियो को बिल्कुल भी फास्ट नहीं किया है ताकि आप लोग मेरे साथ इसे स्टेप बाय स्टेप ड्रॉ कर पाएँ। अब सेम मैनर में हमें यहाँ पर ड्रॉ करना है, जहाँ जहाँ मैं कर रहा हूँ वैसे ही आप अपने पेपर में ड्रॉ करते जाइए। अगर आपने अभी तक ड्रॉ करना स्टार्ट नहीं किया तो मेरे साथ इसे कर दीजिए, काफ़ी सिंपल है। अब इन्हें हमें थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर की हेल्प से लाइन से कनेक्ट करना है। बस आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि लाइन में काफ़ी सारे कर्व्स रहने चाहिए, आपको स्ट्रेट लाइन ड्रॉ नहीं करनी। देखिए जैसे मैं कर्व के साथ लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ वैसे आप लोगों को करनी है। ये लाइन कैसी भी हो सकती है, बस आपको guard cell सही जगह पर प्लेस करने जैसे मैं कर रहा हूँ। आप मुझे फॉलो करते जाइए। अब यहाँ पर भी एक कनेक्टेड हमें ड्रॉ करना है। फ्रेंड्स मैंने और भी कई ऐसे इंपॉर्टेंट diagrams बनाए हुए हैं, उन वीडियोस का लिंक आपको राइट साइड ऊपर बटन पर मिल जाएगा और कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर हमें लीव कर देना है। अब थोड़ा सा रेस्ट ऑफ द पार्ट बचा हुआ है, वो मैं आपको और ड्रॉ करके दिखा देता हूँ कैसे हमें ड्रॉ करना है। अगर आपको किसी और diagrams में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा, मैं मैक्सिमम कमेंट्स का रिप्लाई देता हूँ। अब यहाँ पर लेफ्ट साइड में और थोड़ा सा सेक्शन बचा हुआ है, वो और हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। ये बहुत ही सिंपल है ड्रॉ करना, सिंपली आपको बस guard cell ड्रॉ करने हैं और कर्व लाइन के साथ इसे कनेक्ट करना है।
तो कुछ इस तरह से मैंने ये diagram ड्रॉ कर लिया कंप्लीट। अब मैं इसे थ्री टू फोर सेकंड के लिए प्ले कर देता हूँ ताकि अगर आपका इनकम्प्लीट रहेगा तो आप लोग कंप्लीट कर लीजिए। देन आफ्टर गाइस ये हमारा लेवल diagram हो चुका है कंप्लीट। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही ढेर सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलेगा। और अगर आपको किसी और diagram में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा।